तो हमें समझना है कि डिबेंचर क्या होता है, डिविडेन क्या होता है, शेर क्या होता है, तो मैं आपको दंदे के अलग-अलग स्वरूप के बारे में बताऊंगा, जो कि आप लोग बी-ए में पढ़ोगी, कहां पर पढ़ोगे? धंदा ना स्वरुप तो मैं आपको ये बताऊं कि जो मारे एकला धंदो करो तो मारी पासे 55 गृप्य छे और 5 गृप्य थी हुआ है जला यू धंदो सरू करी इसको हाँ करी सको पांतलाक रुप्या थी मारो नानो नानो दंदो चालू करी सको करी सको ने बराबर छे करी सको परन्तु मारे जे दंदो चालू करवो छे मारे पांतलाक रुप्या थी चाले हम नती मारे पास ही 500 जावल छे मारे फाट लक ती दंदो चालेंड न थी लहूंँ क्या जरीष हून से मार्केट मार्केट मां बेंक पास जरीष बेंक वारा ने ऐसकिобще से बेंक मने विया पीकल अपर लोन आपो बेंक वाड़ा पासे थी पांच लाक रुपया लोन लाइस मारी पासे केटला थे ग्या केटला थे ग्या 10 लाक दस लाक थे ग्या थे ग्या के कोतला थे मारा दंताब मतलो जरू झा पallah मुर्पाव यानी डी फेके जम पंच लाक रुपया बंस नेद उप्छन जरू है तो उसल काईश होएं मारी पैशाव सोछर न चेल कौना चालिस लाक वर घॉल कहां से लाओंगा मैं बाकी के 40 लाग कोई नी पासे थी उदार कोई नी पासे थी ले बेंक वाड़ा पाहें थी तो उदार ली दारी है 10 लाग रुपया 5 लाग रुपया बिजू कोई अप्शन फेरी गूड पाटनारस वह पड़े शाबास थो न基本 करो चू हार्सने पार्टनर तरीके राखी दहों सब्सक्रुपया लाइवों थी जाल ने पाटनर तरीके राखे अधों । निकीता ने पार्र No. 3 के राखे दहूं नीकीता पांत लाख रुपया लाईवों कि आथब कि नेंटेम में पांटिन तर रिखित तो चीराःक बेलॉख रुप्या लाइवो पिया पॉ जेपी ने पार्टनर तरीके राखी तो जेपी ने त्रनलाक रुपिया लाएगो था या पचासलाक रुपिया जोई लोजे दस ने दस वीश ने दस त्रीश ने दस चालीस हत जाने चला तो आपड़े यां दस-दस करी दिये रहे अने जेपी पात लाक रुपिया था गया पचास लाक अवे मारे दंदों चालू था ये के नहीं तो आमा सूं थायू आने पार्टनर्शीप के वह शूंकर इसको पार्टनर्शीप बोलते हैं आने पार्टनर्शीप में क्या होता है आने भागी दारी के वह गुजराती मै खेंग और बैसको साज़ेदारी पूलते हैं ह महां होई अवे थाई के दंदों तो वह तक्यों भरकीन बढ़ाद भरकी वह तक्यों वह तकियो अणि दंदो एटलो वत गयों कि अमारे फच्चास लाखनी ने, पांच करोड नी जरू छाँ, आपड़ा दंदाना विकास माटे पांच करोड नी जरू छाँ, है और पांच कोरोण नी जरूओ ती तो में हुख रूओ अभे कर ऊशू आना थी वद्यारे तो पाठनर तो रखाई नहीं आतला बदा पाठनर तो के वाई नहीं तो आपड़े पाठनर राखी सकाई और अपड़े कोई एक और खिता व्यक्ति ने आपड़े पाठनर राके आटली मोटी रकम आप़े ये जैने ब्रम आपने को आपको ये पांग आपने तो आपने नाणी-नाणी रकम लोको पासे मंगा भी पड़े तो ऑंचुटां करूच ओपांच करोड रुपया मारे जोईच के थेला जोईचे अब 5 करोड ने सो-सो रुप्या सो-सो रुप्या ना मा भागला पाड़ी देव चो तो सो वड़े बागो तो क्रोण तो केटला थे 5 क्रोन ना आप पांच लागत है हाँ पात लग था ही के ने आ सो रुप्यानी एक में टिकेट बनाई भी सो बनाई भी सो रुप्यानो कुपन बनाई भी टिकेट क्यो कुपन क्यो जे क्यो थे बराबर तो आ सो रुप्यानो एक कुपन यह प्त लाग लोकों ने सो रुपेएनू एक कुपानू पाँ लाख रुप लोकों ने वेचू ये तो माने पाच करोड मड़े के नी हुआ हवे पण ये पाच लाख नी अन्दर मारा केटला छे ईलैistory है dirig है पाच करोडनी यंदर मारे सब्सक्राइबason त्रश्य चीड हें do Gчик कियौंत किश है आए जब्यक्रीक संस flavored जब्यक्राम की पाँचया अदेक पांच आई इında आज़ाद भाट्रावीक ने कैमें टीकते त Colin ऑज़द कको आप चार लाग पचास जा टिकीट ने आम जनता माउं वेची देश, आम जनता माउं वेची नहीं देश, मफत माना थी वेच वानी, ए सो रुपया ने टिकीट तो ओछा मोचा सो रुपया तो लेवा ना च्छे पबलिक पासे थी, पर कोई सू कर से, आप तो आपने मोटा मो कोई सू कर से, सो टिकीट खरीचे, तो आप पने दस सजार रुपया मोर सी, आम करता करता करता, 4 लाग पच्चास जा टिकीट अजो वेच वानी चे, क्याटली टिकीट वेच वानी चे? हां थाने कंग पच्छास ज़ा टिकेट हों अपड़े अंदर अंदर बदाया रूब आपड़े लो कोनोर रडल 17 जन्य पासे जटला पैसा आता है पर माने टिकेट वेची लिदी, परणतो पब्लिक ने आपड़े जारे मार्केट माँ वेच्छू टिकेटों, तो एट खरे कर जाने मैं सब्द वाईपरों ने टिकेट सब्द नाव अपराई, मैं सुँँ कईरू चा टिकेटी नी हूँ कई कर दिया बाटने को इंग्लीज में क्या कहेंगे वेरी गोड़ वेरी गोड़ सेर मैंने क्या किया सबको सेर कर दिया है नहीं मैंने क्या बाटा मैंने क्या सेर किया मैं सू सेर कई रू बद्दा वचे एक तो मुड़ी एक परीसा नू जोखम सेर कई रू है मुड़ी लगावा नो जोखम सेर्ट केंगा थोड़ा थोड़ा रूप्या नाखवा पड़े बद्रों जोखम होच था किउझके ने पबलिक नो कोई सो रूप या नाख से कोई दस कोई हजार रूपिया नाक से बन्योक नाख Euro का सब को बाटा जाएगा जितने भी मालिकों के सब को बाटा जाएगा यह सब भी मालिक है क्या है यह सब भी चालाग पच्छा सजार को उपन खरीदने वाले भी मालिक है लेकिन वह छोटे-छोटे मालिक है क्योंकि उसने छोटे-छोटे पैसे डाले हैं हमने बड़े-बड़े पैसे ड्लेन नोट इसके पास ज्यादा से भू बड़े माली जएक बास कांफ प्रफिट चोटे मॉलक हुए मेला तो लेकिन प्रोफिट जो है वह भी उसके हिसाब से दिया जाएगा जिसने दस छाजर कुपन लिया है उसको ज्यादा प्रोफिट जिसने पांच अजर कुपन मतलब सेर खरीद है उसको कम प्रॉफिट जिसने सो कुपन खरीद है उसको और कम प्रॉफिट जिसने दस कुपन खरीद है उसको उससे भी कम प्रॉफिट क्लियर हुआ है हाँ बोलो कम्पनी घाटे में जाएगी तो कम्पनी को केले को नुक्सान नहीं है सब को नुक्सान है अगर उसने 100 रुपे का एक सेर खरीदा आए जिसने अगर कम्पनी को घाटा हुआ पांच करोड की कम्पनी खड़ी कि उसमें एक करोड का घाटा हुआ कितने करोड का एक करोड का गाटा हुआ तो एक करोड का गाटा हुआ तो पांच करोड का एक करोड जो है वो पांच करोड का कितना भागे पांचवाँ भागे तो जिसने भी सो रुपय का सेर खरीदा उसके सेर की किम्मत कितनी हो जाएगी सो में से पांचवा बाग माइनस कर दो 20 रुपया माइनस कर दो 80 रुपया हो जाएगा तो उसकी सेर की किम्मत कितनी हो जाएगी 100 की जगा 80, अगर वो वापस चाहे तो उसको कितना मिलेगा, 100 रुपया नहीं मिलेगा, कितना मिलेगा, 80 रुपया ही वापस मिलेगा, अगर घाटा गया तो, तो इसलिए तो हमने क्या क्या, सुख दुख दोनों को बाट दिया, खाले सुख को नहीं बाटा, खाले दुख को नहीं तो जब share होते हैं तो वहाँ पर company होती है क्या होती है इसको हम साज्यदारी नहीं बोलते हैं उसको हम क्या बोलेंगे company बोलेंगे क्योंकि बहुत सारे लोग एक दुसरे को साथ देने के लिए कि इकठे होते हैं बहुत सारे लोग एक दुसरे को साथ दे के आगे बढ़ने के लिए शेयर करते हैं पैसा लाब हानी जिम्मेदारी रिस्क जोखिम यह सब चीजों का सेरिंग होता है और सब चीजों का सेरिंग होता है तो सब एक दूसरे का साथ देते हैं वहाँ पर और एक दूसरे को साथ देने को इंगलिस में क्या कहते हैं रहने हो गजरती बोलते हैं ना हिंदी में गुजरती में चलना फोड़ा मेरे साथ वाहब तक चलना इस्सांत दे नेizar को county देना तो एक दूसरे का साथ देना मतलब हो गया हमारा कम्पनी क्लियर इसलिए वहाँ पर लोग एक दूसरे का साथ देते हैं इसलिए उसका नाम दे दिया हमने कम्पनी क्लियर हुआ चला अभी और थोड़ा सा मैं समझाने की कोशिश करता हूँ आपको अभी मुझे ये बताओ कि ये पांच करोड़ पांच करोड़ का अमने धन्दा चालो कि या उसमें से पांच करोड़ में से पांच लाग का मेरे को दस लाग का फाइदा हुआ कि इस लाग का फाइदा हुआ दस लाग का लाब हुआ तो सर हर एक पब्लिक को कितना मिलेगा यह चलो मेरे मेरा दस हजार मेरे मेने दस लाग डाला था तो मेरे को कितना मिलेगा दस लाग के लाब में से मेरे को कितना मिलेगा हर्स को कितना मिलेगा विशाल को कितना मिलेगा निकिता को कितना चीरा को कितना जेपी को कितना कितना मिलेगा किस किस को कितना मिलेगा तो ये मेरी बात समझे ये पांच करोण में से दस लाग का फाइदा हुआ है ना वो पांच करोण में से दस लग का फाइदा हुआ ऐसा नहीं देखा जाएगा क्या देखा जाएगा सेर कितने थे पांच लग सेर थे पांच लग सेर जो है उसको दस लग का फाइदा हुआ तो हर एक सेर के बटे में कितना आया, हर एक सेर के बग में कितना आया, कितना फाइदा आया, पांच करोड़, पांच लाग सेर वाले को दस लाग का फाइदा हुआ, तो एक सेर के बग में कितना फाइदा आया, दो रुप्या आया, पांच लाग सेर के सामने, दस लाग का फा तो नहीं समझ पढ़ रहा है तो बोलो पांच लाग के सेर के सामने दस लाग का फाइदा एक सेर के सामने कितना फाइदा तो दस लाक गुना एक भागा पात लाक तो दो रुपया हुआ तो दो रुपया का फाइदा एक सेयर पर मिल रहा है मतलब मेरे पास दस जा जार सेरे तो मेरे को बीस जार मिलेगा हर्ष के पास 10,000 सेर है तो उसको 20,000 का लब मिलेगा निकित के पास 5,000 है तो 5,000 गुणा 2 रुपिया मतलब कितना हो जाएगा 10,000 का फाइदा हो जाएगा जेपी के पास 5,000 है तो उसको भी 10,000 का फाइदा हो जाएगा और जिस किसी के पस 10 सेर है तो उसको 20 रुपे का फाइदा हो जाएगा जिस किसी के पस 100 सेर है तो उसको 200 रुपे का फाइदा हो जाएगा इस फाइदे को इस नफा को इस प्रोफिट को हम क्या करते हैं पब्लिक में डिवाइड कर देते हैं किस क्या करते पब्लिक में डिवाइड कर देते हैं तो अब जब डिवाइड करते हैं तो भागाकार करते हैं हिंदी में भागाकार को बाग करते हैं तो अंदर होता है उसको क्या बोलते थे बाज्या बाज्या बाहर होता है उसको क्या बोलते थे बाज्यक इंगलिस में इसको क्या बोलते थे बाज्यक को डिविडंड बोलते थे क्या बोलते थे डिविडंड और जो बाज्यक के उसको जो बाज्यक करने वाला है उसको क्या बोलते थे डिवाइडर बोलते थे क्या बोलते थे डिवाइडर तो यह क्या है हमको जो बाग, सबके बटे में भाग मिल गए आप पाँच लाग का, दस लाग का, वो दस लाग को हमने सबके भाग में बाठ दिया, तो इस दस लाग को क्या बोलेंगे, डिवीडन बोलेंगे, क्या बोलेंगे, डिवीडन, तो यह तो बात हो गई, मालिक की, क मैंने जो पैसा लाया था मैं स्टार्टिंग में तो 5 लाग तो मेरा खुद का था ना 5 लाग का 5 लाग तो मेरा खुद का रुपया था लेकिन 5 लाग में बैंक से लोन लाया था लोन अभी कमपनी को और पैसे की जरूत पड़ गई अभी कमपनी को और पैसे की जरूत पड़ लेकिन कमपनी सोच रही कि अभी इससे ज्यादा मालिक हमें बनाने हैं नहीं है हम लोन लेंगे क्या लेंगे कमपनी ने क्या सोचा कि हम लोन लेते हैं तो लोन लेंगे तो क्या होगा तो देखो डिविडेंट में क्या होता है मालिक में क्या होता है कि हर एक व्यक्ति मालिक हो लेकिन हम लोन लेंगे लोन में क्या होता है कि लोन में लोन में कितना भी हमको हो उसका लेकिन हम जो लोन लेते न उसका एक फिक्स प्रतीसत होता है उतना ही लाब हमें उसको देना है हम अगर सो रुपे में से पाच पचास रुपय का लाब कमाते हैं सो रुपय का तो सो रुपय रहे गई उपर से पचास रुपया का लाब कमाते हैं अगर मैंने सो रुपय का देड़ सो रुपया कर दिया सो रुपय का देड़ सो रुपया कर दिया तो कितना लाब हुआ लाब कितना हुआ पचास रुपया हुआ तो अभी ये पचास रुपया अगर सियर्व हाला है मालिक है तो पचास का पचास मिलेगा लेकिन बेंक वालों से हमने सो रुपया लिया लोन के रुप में और सो रुपय का हमने देड़ सो कर दिया तो बेंक वालों को हम 50 रुपया नहीं देंगे बेंक वालों को हमने बोलेंगे भाई तुमने कितना प्रतिशत का लोन दिया है ब्याज देंगे क्या देंगे हम उसको ब्याज तो हमने कितना प्रतिशत का लोन लिया है बेंक ने बोला पर 10 प्रतिशत का तो बैंक बोलेंगी कि 100 उप्य का 10 प्रृतिश्ट किटना होता है 10 उप्यह होते हैं तो 10 उप्य लाब लेके जाओ बाकी का 40 उप्यह किसको मिलेगा मालिक को मिल जाएगा किसको मिल जाएगा अगर मालिक का पैसा होगा और मालिक ने 100 रुपिया डाला होगा तो 100 का 500 हुआ तो 50 का 50 मालिक को मिलेगा लेकिन अगर हमने किसी से भी लोन लिया है तो लोन का क्या होगा 100 का 500 बना लिया हमने तो हम पूरे का पूरा 40-50 रुपिया मालिक को नहीं दे उसको खाली ब्याज देंगे, क्या देंगे हम उसको, बाकी का जो है, वो किसको मिल जाएगा, मालिक को मिल जाएगा, तो इसी तरह लोन हम कहां कहां से ले सकते हैं, लोन हम बैंक से भी ले सकते हैं, लेकिन जैसे शेर हम पब्लिक के पास से पैसा ले सकते हैं कि नहीं, लोगों को मालिक बना के शेर के पैसे खरीच सकते हैं कि नहीं, शेर के पैसे ले सकते हैं कि नहीं, शेर बेच के, लोगों को मालिक बना सकते हैं ना, छोटी-छोटी रखम लोगों से ले सकते हैं ना, इसी प्रकार, मार्केट में पबिक के पास से हम लून भी ले सकते हैं, लेकिन मुझे चाहिए के लोन दस क्रोड की पॉब्लिक में से कोई एक व्यक्ति के पास जाओ गाई मेरे को 10 क्रोड दे दो अच्छा रहेगा कि वह देगा मुझे तमाच आमार के निकाल एक बाई तु निकल तेरे को में जानना ना पहिचान हां हो क्या बोलेका निकल मैं बोलो का चलो तुम थ Key lesson 10 करोड नहीं 5 करोड दे दो तो इय। अधी रखम क्यों माँगойтиो निदो जनों से 5-5 करोड मांग तो भी मेरा 10 करण जाएगा ना वो बोलेकाइ नहीं भैई ऐसा नहीं करते ना जनना पहिचान किसी से ऐसा नहीं करते हैं आना मैं मैं बोलूँ का बैए मैं आपको 10% ब्याज भी दूँगा वो बले का पर ब्याज की बात ही नहीं लेकिन मोड़ी नहीं दूँगा मैं तुमको तो वो क्या बोलेगा तो हम क्या बोल करेंगे एक व्यक्ति से बड़ी रखम की लोन नहीं लेंगे लेकिन हमें अगर दस करोड चाहिए तो एक करोड लोगों से दस-दस रुप्या ले सकते हैं लोन पे या दस लाख लोगों से 100 रुप्या ले सकते हैं उसका जाएगा तो कितना जाएगा? सू रुपीय जाएगा ना? मिलेगा तो दस रुपीय ब्याद तो मिलेगा यह मिलेगा उसको फिक्स. उसको कोई ऐसा नहीं हो कि हाँ, अगर कंपनी को गाटा हुआ ना तो भी लौन का पैसा तो देना ही पड़ेगा. लेकिन जो शेर के मा पास से छोटी छोटी रकम की लोन ले सकते हैं उससे हम बोलते हैं डिबेंचर बोलते हैं क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं और हिंदी में उसको सब्द दिया होगा रूण पत्र क्या दिया होगा रूण पत्र इसी तरह सेर को इंग्लिस में सेरी बोलते हैं हिंदी में भी अंस खरीदने वाले आया समझ में सबको तो आंस और डिबेंचर मतलब रुन पत्र दोनों ऐसी चीजे जो छोटी-छोटी रकम में हम खरीच सकते हैं और छोटी-छोटे मुल्य में हम उसको हम कंपनी के छोटे-छोटे मालिक भी बन सकते हैं या फिर कंपनी को लोन देने वाल भी बन सकते हैं लेकिन अगर हम कंपनी के मालिक बन जाएंगे तो हमें लाब और हानी दोनों हो सकता हैं लेकिन अगर कंपनी के डिबेंचर हमने खरीदे तो ना तो लाब होगा ना तो हानी होगा हमको खाली व्याज मिलेगा क्या मिलेगा यहां पर जो डिबेंचर पर चु अब अब निजा दूसरी कमनी के दिनक्रंट थे हुए हैं तो उसका ब्यार्ज में मिलना बाकी है तो इसलिए वहां पे लिख रखा यह इंटार है जाजी है याइन् है क्यें लेखने टोपिक